वस्समाइ ज़ातिल बुरूज।
भी सबके लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए हो सकता है आप किसी रिलेशनशिप में इन्वेस्ट कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आप मनी पैसे से रिलेटेड इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है आप अपनी पढ़ाई में इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा, लेकिन किसी भी चीज़ में इन्वेस्टमेंट भी किसी लेवल पे आप कर, कर रहे हैं या फिर करने की सोच रहे हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सैटर्न ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of beige and brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। सबसे पहली चीज़, ये कार्ड मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड किसी लेवल पे किसी तरीके से फ़ायदा गेन होने की बात करता है और कहीं मनी, पैसे से रिलेटेड एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी महसूस करने की बात करता है। या फिर कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कैसे मनी, पैसे से रिलेटेड स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी आए, आप उस पर फोकस कर रहे हैं। क्योंकि ये क्वीन का कार्ड है, कुछ के लिए हो सकता है कि कोई फीमेल हैं जो कि बहुत प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक हैं, काफ़ी you know wealthy हैं, रिच हैं, मनी पैसे से रिलेटेड उनकी इन्वॉल्वमेंट, उनकी इंटरफेरेंस या किसी भी तरीके से उनका एक पॉजिटिव you know support रहता हुआ दिख रहा है। देखिए ये जनरल रीडिंग है तो फिर से कहूँगी कुछ के लिए पॉजिटिव सपोर्ट रह सकता है, कुछ के लिए इन्वॉल्वमेंट, इंटरफेरेंस रह सकती है। ऑल इन ऑल फिर से कहूँगी ये वीक ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है। अगेन आप एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी महसूस करते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए the moon का कार्ड है और ये कार्ड किसी चीज़ को लेकर कंफ्यूजन महसूस करने की बात करता है। अब देखिए अगेन ये कंफ्यूजन सब पाइसेस के लिए डिफर करेगी, लेकिन होता है ना कभी-कभी एक बड़ा फियर हम महसूस करते हैं, इनसिक्योरिटी महसूस करते हैं, जो कि अगेन हमारे ही माइंड की क्रिएशन होती है। और जब हम इन इमोशंस को अपने ऊपर हावी होने देते हैं, हम परेशान होते हैं। जब हम इनको रियलाइज़ कर लेते हैं कि भाई ये माइंड क्रिएट कर रहा है, हमने ना माइंड के झांसे में नहीं आना है और हमने कैसे एक क्लैरिटी आए उस पर फोकस करें, कैसे इस फियर को अपने ऊपर ओवरकम ना होने दें उस पर फोकस करें, तो फिर हम बड़े मज़े से इन्हीं एनर्जी से अपने आप को बाहर भी निकाल पाते हैं और हम बियॉन्ड द पॉइंट परेशान भी नहीं होते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखना है, क्योंकि मून देखिए अंधेरे की बात करता है और हम सब जानते हैं अंधेरे में डर भी लगता है, चीज़ें भी नहीं दिखती हैं, तो जो कन्फ्यूजन और डर होता है अगेन मैं कहूँगी वो अंधेरे की वजह से होता है। और अंधेरे को ख़त्म करने का सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका होता है, रोशनी। तो देखिए अंधेरा यहाँ पर इस कार्ड में कन्फ्यूजन को रिप्रेजेंट करता है डर, फियर को रिप्रेजेंट करता है। अब इसको आप एक ही चीज़ से दूर कर सकते हैं, नॉलेज से, क्योंकि knowledge is equal to light, clarity is equal to light. तो जो भी आपके मन के थॉट्स हैं आप लिटरली उनको ना लें, क्योंकि यकीन मानिए हर थॉट सच नहीं है जो भी आपके मन में आ रहा है। और जब आप इस चीज़ को समझ जाएंगे और हर थॉट को सच मान के, लिटरली मान के उसको यकीन नहीं करेंगे, तो आपको पता लगेगा कि कितने सारे थॉट्स सिर्फ you know बेमाने हैं, उनका कोई मतलब नहीं है, और आप क्लैरिटी भी ला पाएंगे। तो थोड़ा सा अपने थॉट्स को ऑब्जर्व करें एंड कैसे आप क्लैरिटी ला सकते हैं जो भी चीज़ को लेकर आप परेशान हो रहे हैं, कैसे आप नॉलेज उसी से ही रिलेटेड गेन करके अपने आप को बेटर फील कर सकते हैं, आप उस पर फोकस करें। एंड astrology से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, ब्लू।
पाइसेस यानी कि बुर्ज हूत के जो लोग हैं, उर्दू में जिनके नाम दाल से और इंग्लिश में जिनके नाम डी से शुरू होते हों, और अगर उनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है और अगर आपका नाम इंग्लिश में डी से उर्दू में दाल से शुरू होता है तो ये सितारा बिल्कुल मेरे पाइसियंस जो है ये वाला पाइसेस सितारा आपकी मदद करेगा। <clears throat> पाइसेस सबसे पहले जैसे दाऊद हो गया, दानिया हो गया, तारीख़ें नोट कर लीजिए। फोर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर से हम इसे शुरू करेंगे इस हफ्ते को और ख़त्म करेंगे ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर पे। तो यहाँ तक आपने जो है वो इसको ज़रा गौर से सुनना है। अब शुरू करते हैं कहानी कि जी फोर्टीन्थ के हफ्ता कैसा रहेगा। फोर्टीन्थ और दुआओं की साथ भी है, मैं आपको बता दूं, मिस ना करना आप लोग। फोर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर से ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर तक शुक्र है कमज़ोर सितारे, कोई उल्टा चल रहा है, किसी की पोजीशन वीक है, कोई किधर को मुँह शुमाल की तरफ है, किसी का जनूब की तरफ है, लेकिन इसके बावजूद आप सेफ हैं कि ये आपको इस हफ्ते हार्म नहीं कर सकेंगे। तो आप जो है इस हफ्ते तो यहाँ पे इनकी जो है शिद्दत पसंदी से आपकी बचत है। तो अल्लाह के फजल से चाहे ज़ाती ज़िंदगी है, फाइनेंशियल एरिया है, कोई डोमेस्टिक ट्रैवल है, कोई घर से जुड़े हुए मामलात हैं या घर वालों से रिलेटेड मामलात हैं, till the twenty first of October आप सेफ़ हैं। अल्लाह करे कि ऐसा ही हो।
उसके बाद जो एक वार्निंग जोन ऑन है पाइसियंस कि फिफ्थ ऑफ सितंबर से एक सितारा फॉल करता है और ये एग्ज़िट करेगा फोर्थ ऑफ नवंबर को। तो मैंने आपको वार्निंग देनी शुरू कर दी थी पाइसियंस कि अपनी लव लाइफ में बहुत हाई होप्स मत रखिएगा, क्योंकि लव लाइफ में ये सितारा थोड़ा वीक स्टेटस के अंदर था, थोड़ा वीक पोजीशन के अंदर था। तो ये हमने आपके लिए वार्निंग शुरू कर दी थी कि आपने ज़रा सा यहाँ पे केयरफुल रहना है। दूसरा जो था पाइसेस, बच्चों से रिलेटेड जो मामलात थे, बार बार मैंने आपको वार्निंग दी है। मैंने यहाँ तक भी कहा कि जो मेरी पाइसेस बहनें बेबी कंसीव किए हुए हैं वो भी ज़रा मोहतात रहें ताकि जो है आ, आ, उनके सितारे उनको जो है वो डिस्टर्ब ना कर सकें, कोई उनको आ, जो है वो परेशानी ना दे सकें। तो जो है यहाँ पे जो है फिफ्थ ऑफ जो है मार्च से ये ज़रा डाउन हुआ है और ये निकलेगा यहाँ से इंशाल्लाह इंशाल्लाह जो है फोर्थ ऑफ नवंबर को। तो थोड़ा सा टाइम अब रह गया है, तो बच्चों के मामलात से भी गफलत ना करें और लव लाइफ में भी हाई होप्स ना रखें अगर आप ब्रेकअप से पाइसेस उस तकलीफ़ से बचना चाहते हैं। फिर एक सितारा खाना माल में, आपको पता है कि मैं आपको पिछले साल से वार्निंग दे रही हूँ, लंबी वार्निंग है, मैं क्या करूँ। जुलाई 2023 से आपका फाइनेंशियल हाउस डिस्टर्ब होता है और ये याद रखिए जनरलाइज इंफॉर्मेशन है, और ये यहाँ से एग्ज़िट कर जाएंगे 20 मार्च 2025 को 2025 में। लेकिन एक सितारे ने यहाँ कदम रखा ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर को। अल्लाह करे कि इसने आपके फाइनेंशियल एरिया में पाइसेस को ब्रेक थ्रू दिया हो। फिर भी आपने बस अपना बैक लॉग रख के चलना है ताकि किसी से बोरो ना करना पड़े। आपने बिग फाइनेंशियल डिसीजंस नहीं रिस्क लेना जिसमें कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट्स के प्लान हो, वो भी आपने नहीं प्लान करने। आपने बहुत केयरफुल चलना है ताकि ये वाला टाइम जो है ये आपका पॉजिटिवली गुजर सके। फिर दो सितारे जो हैं पाइसियंस, एक सितारा जो है आ, आया यहाँ पे ट्वेंटी थर्ड सितंबर को और दूसरे ने यहाँ कदम रखा फोर्टीन्थ अक्टूबर, यानी इसी हफ्ते से। ये तो मिलके जो है आपको पाइसियंस मेंटल पीस भी दे रहे हैं, कोई आपका पेपर वर्क से रिलेटेड काम भी रिज़ॉल्व कराते हैं, कोई वीज़ा है, कोई सरकारी फ़ाइल है, आ, कोई लिटिगेशन का मामला है। अल्लाह करे कि आपको बिल्कुल क्लीन चिट अल्लाह पाक दिलवाएं। स्टूडेंट्स के लिए बड़ी प्यारी रोशनी नज़र आ रही है, तो अल्लाह पाक उनके लिए बहुत आसानियाँ करें, उनके रिज़ल्ट्स अच्छे आएँ या उनके एडमिशन्स उनकी मनपसंद जगहों पे हो जाएं।
ओवरसीज़ ट्रैवल के भी अगर हालात अपॉर्चुनिटी मिलती है तो बेफ़िक्र होके कीजिए। कोई ऐसा ट्रैवल है जो कि, और दुआ कीजिएगा। कहते हैं जब हवा में होते हैं और ओशंस पे से हम गुज़र रहे होते हैं तो दुआ करनी चाहिए। वो सारी जो नेगेटिविटी होती है ना, वो जो नेगेटिव बलाएँ होती हैं वो झड़ जाती हैं। तो उस वक्त भी हमें ज़रूर दुआ करनी चाहिए। बस जो ज़ाती ज़िंदगी की वार्निंग है, इसका भी अब टाइम करीब आ गया है, फर्स्ट ऑफ नवंबर करीब आ गई है। यहाँ से ये इंशाअल्लाह अज़दवाजी ज़िंदगी है, सोशल रिलेशंस हैं, फिर से सितारा आपके हक़ में बिल्कुल फ्लैट हो जाएगा। खाना माल हमें अभी समझ के चलना है, ट्वेंटियथ मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फिफ्थ तक हमें समझ के इसको चलना है। और जो है ये जो लव हाउस है या बच्चों वाला है, ये इंशाल्लाह ये भी फोर्थ ऑफ नवंबर को यहाँ से एग्ज़िट ले लेगा। क्योंकि जो अहम वार्निंग्स है मैं उनके आपको पूरे टाइम एग्ज़िट भी दे रही हूँ, सिर्फ इसलिए कि जब हम करीब पहुँच जाते हैं तो या तो इनकी शिद्दत में इजाफ़ा होता है या इनमें बिल्कुल कमी आ जाती है। क्योंकि गैब का इल्म मेरे पास नहीं है कि इस वक्त आप आजमाए जाएंगे या नवाजे जाएंगे, ये गैब का इल्म है। मेरा तो काम है आपको सिर्फ तारीख़ों के जो टाइम ऑफ फ्रेम है उनसे जो है इन्फॉर्म करना। तो जो मैं ट्रक की बत्ती के पीछे लगाती हूँ लाइटें बता के, और अल्लाह बस इज़्ज़त रख लिया करे उनसे, ये दुआ के साथ हम अपने हॉरोस्कोप को या अपने ज़ायचे को शुरू करते हैं। तो ये था जी इस हफ्ते के हमारे बारह सितारों का होमवर्क। और जो है इस हफ्ते दुआओं की साथ की वीडियो भी है, और मेरा ख्याल है कहने की ज़रूरत तो नहीं है कि आपने मुझे याद रखना है। याद रखने के अलावा अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड घंटी का बटन ज़रूर नज़र आ रहा होगा, उसे दबा दीजिए ताकि आप samia khan लाउंज का एक मेंबर बन जाएं और आपके पास हमारी वीडियो आपके प्यारों को, आपके घर के बड़ों को सर्च ना करनी पड़े, ऑटोमेटिकली वो आपके घरों में पॉपअप हो जाए। तो आपका हमारा जो एक प्यार वाला ताल्लुक़ है, मेरा रब उसे कायम रखे, उसे बना रखे। और मैं भी अपना काम ईमानदारी से करती हूँ जी, मुझे पता है मैं बहुत ईमानदारी से अपना काम करती हूँ। बाकी अल्लाह की वो है कि वो कितनी इज़्ज़त बचाते हैं। और ये जनरलाइज इंफॉर्मेशंस होती हैं, लेकिन लोग कहते हैं कि हमें हेल्प मिलती है, तो मेरा भी आ, काम करने का मोराल हाई हो जाता है।